आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेइलिस्ट द्वारा टेली प्राइम के इस अधियाय में आप सीखेंगे लेजर लेबल पर GST एनेबल करना और टेक्स रेट सेट करना और GST लगा कर सर्विसेस के परचिस और सेल्स इन्वाइस बनाना इसके पहले वाली वीडियो में हमने स्टॉक ग्रूप पर GST एनेबल करना बताया था और आज के वीडियो में हम आपको अकाउंटिंग लेजर पर GST इनेबल करना बता रहे हैं अब आप सूछ रहे होंगे कि जब हम आपको स्टॉक ग्रूप और स्टॉक आइटम पर GST लगाना बता चुके हैं तो फिर यहां लेजर पर GST लगाना क्यों बता रहे हैं आपको याद होगा कि जब हम स्टॉक आइटम या स्टॉक ग्रूप पर GST रेट सेट कर देते हैं तो पर्चेस और सेल्स के वाउचर बनाते समय GST अपने आप कैलकुलेट हो जाता है पर सर्विसेज में तो स्टॉक आइटम और स्टॉक ग्रूप दोनों ही नहीं होते हैं तो फिर GST कहां सेट करेंगे बस यही कारण है कि सर्विसेज के लेजर बनाते समय हम उन लेजर पर ही GST एनेबल करके टेक्स रेट सेट करते हैं Services कही तरह की हो सकती हैं जैसे Courier Services, Advertising Services, Legal Services, Transportation Services, इत्यादी इस वीडियो में हम आपको Services के Legers पर GST rate सेट करना और उन Legers के साथ काम करना उधारण के साथ समझा रहे हैं हमारा व्यापार अभी नया है और हम चाहते हैं लोग हमारे बिजनस के बारे में जाने इसके लिए हम थे एक Advertising Agency Sky Digital Marketing से बात की उन्होंने कहा कि हम अलग-अलग माध्यम से आपके व्यापार के प्रमोशन के लिए Advertisement करेंगे उस पर होने वाला खर्च साथ हजार रुपए होगा और उस पर 18% GST लगेगा हमने ये डील फाइनल कर ली उन्होंने Advertising का काम पूरा होने पर हमें उसका बिल दिया जो की इस प्रकार है अब सवाल ये है कि इस Service के बिल की Entry कौन से Voucher में होगी तो हम आपको बता दे जब हम कोई Service खरीदते हैं यानि Purchase करते हैं और उस पर GST देते हैं तो हमें इस Service पर दिये गए GST की छूट मिलती है यानि हमें इसकी ITC प्राप्त हो जाती है Service खरीदने की Entry हम Purchase Voucher में करते हैं जिससे ये Entry GSTR2 में जो की GST की Purchase Report है बहां देखने को मिलती है अब इसी तरह जब हम कोई Service बेचते हैं यानि Sell करते हैं तो उस पर GST चार्ज करते हैं तो Service Sell करने की ये Entry हम Cells Voucher में करते हैं जिससे ये Entry GSTR1 में जो की GST की Cells Report है बहां देखने को मिलती है तो चलिए, टेली में इस बिल की एंट्री कर लेते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं, Voucher के लिए V प्रेस करें अब Purchase Voucher के लिए F9 प्रेस करें हमारे सामने Purchase Voucher, Item Invoice मोड में उपन हो गया है जैसा कि हमने आपको अभी बताया था कि Service में कोई आइटम नहीं होता है और जब आइटम ही नहीं है तो Quantity और Rate का कोई सवाल ही नहीं है हम Ctrl और H प्रेस करके इस Voucher को Item Invoice मोड से Accounting Invoice मोड में चेंज कर लेते हैं F2 प्रेस करके Date चेंज कर लेते हैं यहाँ Supplier का Invoice नंबर डालें यहाँ Supplier के Bill की तारीख डालें Party Account Name में हमें Sky Digital Marketing का लेजर सिलेक करना है जो की बना हुआ नहीं है तो पहले उसे बना लेते हैं Particulars में हमें Digital Advertising Service का लेजर सिलेक करना है यह भी बना हुआ नहीं है तो इसे भी बना लेते हैं Name में Digital Advertising Service टाइप करेंगे Under में Indirect Expenses सिलेक कर रहे हैं अब Enterprise करते हुए Statutory Detail पर आ गए हैं Is GST Applicable के आगे Applicable ही रहने दें क्योंकि हम जो लेजर बना रहे हैं उस पर हम Tax Calculate करना चाहते हैं Set Oblake Alter GST Details पर जाकर Yes करेंगे Description में Digital Advertising Service टाइप करेंगे यहां हमें Digital Advertising Service का SAC Code 998361 टाइप करना हैं ध्यान रखें HSN Goods के लिए होता है और SAC Code Service के लिए होता है इस Non GST Goods को No रहने दें और Nature of Transactions के आगे Not Applicable ही रहने दें ध्यान रखें यदि आप इसकी जगह पर Nature of Transactions में यहां से कुछ और सिलेक कर लेंगे तो भविश्य में काम करने में दिकत आ सकती है अब यहां Taxability में Taxable सिलेक कर रहे हैं यहां Integrated Tax में 18% टाइप कर रहे हैं क्योंकि Digital Advertising Services पर 18% टाइक्स लगता है अब इसे Save कर लेते हैं Type of Supply में अभी तक हम Goods सिलेक करते हुए आए थे पर यहां हमें Services सिलेक करना है क्योंकि यह Service का Leisure है अब इस Leisure को Accept कर लेंगे यहां हम इस Leisure के साथ Description भी देना चाहते हैं तो उसके लिए Control और I Press करेंगे अब यहां Leisure Description पर जाकर Enterprise करें यहां Bill के अनुसार Description टाइप कर लेंगे Enterprise करते हुए हम Amount पर आ गए हैं यहां 60,000 टाइप कर रहे हैं अब CGST और SGST के Leisure सिलेक करेंगे यह देखिए 60,000 पर 18% के हिसाब से CGST 5,400 रुपए और SGST 5,400 रुपए कल्कुलेट हो गया है अब Enterprise करते हुए आगे बढ़ें और Narration टाइप करें Narration टाइप करके इसे सेव कर लेंगे आईए अब इसका Print Preview भी देख लेते हैं यह देखिए हमने Leisure में जो Additional Description टाइप किया था वो दिखाई नहीं पढ़ रहा है हम वापस Print Screen पर जाकर C प्रेस करेंगे और यहां टाइप करेंगे Leisure देखिए यहां Show Additional Description for Leisure option No है हम Enter प्रेस करके इसे Yes कर देते हैं और Escape की प्रेस करते हुए Print Screen पर चलते हैं और फिर से Print Preview देख लेते हैं यह देखिए Leisure में दिया हुए Description अब यहां पर दिखाई दे रहा है आई अब इस Entry का Effect हम GST Report में देख लेते हैं उसके लिए Alter और G Keys को प्रेस करेंगे अब GSTR 2 पर जाएं पीरियर्ट चेंज करें अब यहां से B2B Invoices पर जाकर Enter प्रेस करें यह देखिए हमने जो Service ली थी उसका Amount यहां B2B में दिखाई दे रहा है अब इस Cap की प्रेस करते हुए हम स्क्रीन से बाहर आ जाते हैं अभी आपने देखा कि हमने जो Service ली थी उसकी Purchase Voucher में Entry किस तरह की जाती है और उस पर GST कैसे लगाते हैं आएए अब देखते हैं कि हम जो Service बेचते हैं उस पर GST कैसे लगाते हैं यानि उसका Sales Voucher किस तरह बनाते हैं इसे हम एक उधारन से समझ लेते हैं हमारा व्यापार Advertising के बाद बहुत ही अच्छे तरीके से चल रहा है दो जन्वरी को हमारे पास एक रहा काया और बोला कि उसे अपनी कंप्यूटर पर कुछ एप्लिकेशन्स इंस्टॉल करवानी है हमने कहा हो जाएगा और उसका चार्ज हमने उसे 5000 रुपे बताया जिस पर 5% GST एक्स्ट्रा रहेगा किस्ट्मर इस बात से अग्री हो गया और कहा कि आप मुझे बिल दे दें मैं उसका तुरंथी केश पेमेंट कर दूँगा तो चलिए इसका बिल बना देते हैं सबसे पहले F8 प्रेस करके सेल्स वाउचर उपन कर लेते हैं F2 प्रेस करके डेट चेंज कर लें यहां party cash payment कर रहे है इसलिए यहां party account name में हम cash select कर रहे हैं अब party details में हम उस कस्ट्मर का नाम type करेंगे जिसे हम service दे रहे हैं यहां उसका address type करेंगे यह कस्ट्मर हमारी ही state का है इसलिए state में मद्व प्रदेश ही रहने देंगे यहाँ नीचे GST Registration टाइप में हम Consumer सेलेक्ट कर रहे हैं और Enterprise करते हुए आगे बढ़ रहे हैं यहाँ Particular में हमें Installation Service का Ledger सेलेक्ट करना है जो की बना हुआ नहीं है तो पहले हम उसे बना लेते हैं Under में हम Indirect Income सेलेक्ट कर रहे हैं यहाँ पर हम आपको तीन बातें समझाना चाहते हैं पहली जब हमने Advertising Service पर्चिस की थी तो उसका Ledger Indirect Expense के अंतरगत बनाया था क्योंकि उस समय हमने पैसे दिये थे पर यहाँ हम Service बेच रहे हैं और हमारे पास पैसे आ रहे हैं इसलिए यहाँ हम Under में Indirect Income सेलेक्ट कर रहे हैं दूसरी बात टैली की इस कंपनी में हमारा मुख्य व्यवसाए प्रिंटर, मॉनिटर, मोबाइल, AC इत्यादी का है इसलिए Installation Service का यह Ledger हम Indirect Income के अंतरगत बना रहे हैं पर यदि हमारा Main Business Service Provide करने का ही होता तो यह Ledger हम Direct Income के अंतरगत बनाते और ऐसी स्थिती में हम Service Provide करने के लिए दूसरों से यदि Services खरीदते तो उनके Ledger भी Direct Expense के अंतरगत बनाते तीसरी बात यदि हम एक ही नाम की Service खरीद और बेच रहे होते तो उनके Ledgers अलग-अलग बनाना होते और पहचान के लिए उनके पीछे Cells और Purchase लिख देते जैसे कि हम Courier Service खरीदते भी हैं और बेचते भी हैं तो खरीदने के Ledger का नाम देते Courier Service Purchase और इसे Indirect या Direct Expenses Group के अंडर में बनाते और इसे तरह बेचने के लिए Ledger का नाम देते Courier Service Cells और इसे Indirect या Direct Income Group के अंडर में बनाते चलिए आगे बढ़ते हैं इस GST Applicable के आगे Applicable ही रहने दे Set Oblick Alter GST Details को Yes करें यहाँ पर पहले बताए अनुसार GST Details दे दे अब इसे Save कर लें यहाँ Service सेलेक करते हुए इस लेजर को भी Accept कर लें हम वापस Sales Voucher पर आ गए हैं अब यहाँ हम Installation Service का Amount जो की 5000 रुपए है टाइप कर रहे हैं इसके बाद हम CGST और SGST का लेजर सेलेक कर रहे हैं यहाँ Narration टाइप कर रहे हैं अब इस Entry को Save कर लेंगे और अब चलिए GST R1 पर चलकर इसकी रिपोर्ट देख लेते हैं B2C Small पर जाकर Enterprise करेंगे यह देखे हमने Installation Service का जो सेल स्पिल बनाया है उसकी GST रिपोर्ट दिखाई दे रही है अब ही हमने Service के Purchase और Sell की जो Entries की हैं यह दोनों State के अंदर की हैं इसलिए CGST और SGST सेलेक किये थे यदि हम अपने प्रदेश के बाहर से कोई Service Purchase या Sell करेंगे तो हमको IGST सेलेक करना होगा तो इस तरह आपने देखा कि हम Service के लिए किस तरह से Leisure पर GST Rate सेट करते हैं और किस तरह उनकी Entry Purchase और Sales Voucher में करते हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको तो GST से संबंदित एक बहुत ही महत्तपुन टॉपिक Tax Rate Hierarchy के बारे में बताएंगे ध्यान रखें GST पर काम करने वालों के लिए ये टॉपिक बहुत ज़रूरी है तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा धन्यवाद